Good morning friends, this is Andy and this is our today's vocab video. तो फ्रेंड्स, हम इस, इस सीरीज़ में MPSC, UPSC, ssc cgl, ssc chsl, SSC mts, SSC cpo, इन सब एग्जाम्स के जो इंग्लिश सेक्शन के वोकैब के जो वर्ड्स है वो देखते हैं और वो, वो हम बड़ी ही आसान तरीके से और ट्रिक के सहारे याद करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का पहला वर्ड है अल्टरकेशन। अल्टरकेशन का मीनिंग है वाक युद्ध, कहा सुनी या लाउड एग्रीमेंट, और इसे याद रखने की ट्रिक है अल्टर प्लस केक। तो फ्रेंड्स, अल्टरकेशन को अल्टर प्लस केक, केशन केक, तो अल्टर प्लस केक में हमने डिवाइड किया है। तो एक सीन के जरिए, एक सेंटेंस के जरिए हम इस वर्ड को याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स, एक सीन अपने, एक पिक्चर अपने दिमाग में बना लीजिए। अगर अल्टर केक हो जाए आपका बर्थडे के दिन तो आपकी बेकरी के ओनर के साथ कहा सुनी हो सकती है, मतलब आर्गुमेंट हो सकती है। अगर आपका बर्थडे है और आपने, आपका या आपके फ्रेंड का बर्थडे है तो रा-, तो आपने एक, अ, केक का ऑर्डर दिया है और आप केक लेने के लिए केक के शॉप में जाते हैं, लेकिन आपने जो केक, अ, ऑर्डर किया था वो आपको मिलता नहीं, वो चेंज होता है या अल्टर हो जाता है। तो आपकी केक के ओन-, केक, अ, के दुकान के ओनर के साथ बहस हो जाती है। तो अल्टर प्लस केक के साथ अल्टर होता है केक, तो अल्टर केक से हम याद रखेंगे अल्टरकेशन, और दुकानदार के ओनर से हम दो, दुकानदार के ओनर से हमारा झगड़ा होता है, इसे हम याद रखेंगे वाक युद्ध या कहा सुनी। तो फ्रेंड्स, आज का दूसरा वर्ड है एमनिएबल। इसका मतलब है सुझाव स्वीकार करने को तैयार, willing to accept a solution. और इसे याद रखने की ट्रिक है a plus man plus able. तो एमनिएबल को हमने a plus man plus able में डिवाइड किया है। तो इसे हम एक सेंटेंस के जरिए याद रखेंगे। अ मैन एबल होता है सक्सेस प्राप्त करने के लिए जब वह दूसरों का सुझाव स्वीकार करने को तैयार हो। अ मैन एबल होता है मतलब, अ, एक आदमी सक्षम होता है सक्सेस को या, यानी यश को प्राप्त करने के लिए जब वह दूसरों का सुझाव, दूसरों का सुझाव स्वीकार करने को तैयार हो। मतलब वो जब एक आधा आदमी दूसरा का, दूसरों आदमी की, अ, बातें सुनता हो या उनका सुझाव स्वीकार करता हो, उनके सजेशन को एक्सेप्ट करता हो, तो वह सक्सेस प्राप्त करने के लिए तैयार है। तो अ मैन एबल से हम याद रखेंगे एमनिएबल, और वो दूसरों की बातें सुनने को तैयार होता है, इसे याद रखेंगे उसका meaning willing to accept a solution.
तो फ्रेंड्स आज का तीसरा वर्ड है एमिएबल और इसका मीनिंग है दोस्ताना, प्लीजेंट एंड फ्रेंडली बिहेवियर। तो इसे याद रखने की ट्रिक है M M plus I plus able. तो एमिएबल को हमने ब्रेक किया है M plus I plus able में। तो फ्रेंड इसे हम याद रखेंगे एक सेंटेंस के जरिए। इंग्लिश का ही सेंटेंस है लेकिन सिंपल सेंटेंस है। Am I able to be your friend, मतलब मैं तुम्हारा फ्रेंड बनने के लायक हूँ क्या? तो हम किसी अपने दोस्त को या किसी फ्रेंड को पूछ रहे हैं कि am I able to to be your friend. तो एम आई एबल से हम याद रखेंगे एमिएबल और दोस्त से हम फ्रेंड या दोस्त से हम याद रखेंगे दोस्ताना। तो फ्रेंड आज का चौथा वर्ड है एंगस्ट। एंगस्ट का मतलब है चिंता, ग्रेट एनेक्सिटी। तो इसे याद रखने की ट्रिक है N plus GST. GST हमको पता है मोदी जी ने नया कानून लागू किया है जीएसटी का, मतलब सब टैक्स को उन्होंने एक ही टैक्स में कंबाइन किया है। तो एंगस्ट को हमने ब्रेक किया है एन प्लस जीएसटी से जीएसटी। तो इसे हम एक सेंटेंस या पिक्चर से याद रखेंगे। जीएसटी के वजह से बहुत सारे बिजनेसमैन चिंता में है। जीएसटी के वजह से बहुत सारे बिजनेसमैन चिंता में है। तो जीएसटी से हम याद रखेंगे एंगस्ट और चिंता में है से हम याद रखेंगे चिंता या ग्रेट एनेक्सिटी। तो फ्रेंड आज का पांचवा शब्द है एंटीसीडेंट। तो इसका मीनिंग है पूर्वगामी, समथिंग और सम समथिंग और समवन एग्जिस्टिंग बिफोर, मतलब जो पहले से ही अस्तित्व में, पहले अस्तित्व में था। तो इसे याद रखने की ट्रिक है आंटी सी डेंटिस्ट। तो फ्रेंड्स हम लोगों को कोई ना कोई आंटी बहुत पसंद होती है, तो उस आंटी का चेहरा या अपने दिमाग में लाइए। तो एक आप हॉस्पिटल में गई है तो, तो हम वहाँ एक आंटी देखते हैं, तो वहाँ एक आप आंटी देखते हैं और हम हमारे हमारे दिमाग में दिमाग में ख्याल आता है, अरे यार इस आंटी सी इस आंटी सी डेंटिस्ट यहाँ पहले भी थी, मतलब आंटी जो है वो डेंटिस्ट है और उस आंटी के जैसी डेंटिस्ट यहाँ पहले भी थी। तो आंटी सी डेंटिस्ट से हम याद रखेंगे एंटीसीडेंट और उसका मीनिंग है पूर्वगामी, मतलब पहले से थी। तो फ्रेंड्स आज का छठा शब्द है एपिसमेंट। तो एपिसमेंट का मीनिंग है तुष्टिकरण या the act of giving advantage of one party.
तो एपिसमेंट को हमने ब्रेक किया है a plus piece plus payment. Payment मतलब हमारा पगार वगैरह होता है ना, उसको पेमेंट बोलते हैं। तो हमें इस एक पिक्चर से याद रखेंगे। तो हम इसे एक इलेक्शन होता है ना हमारा, इलेक्शन में बहुत पैसे का मैटर चल रहा, चलता है, ये इसको पैसे दो, उसको पैसे दो, पैसे से वोट खरीदो, ये सब बहुत चलता है। तो मैं किसी भी पार्टी या किसी भी नेता के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन हमें वर्ड याद रखना है तो किसी का, किसी ना किसी का नाम यहाँ लेना पड़ेगा। तो हम एक ट्रिक के जरिए याद रखेंगे। लोग, लोग सिर्फ मोदी जी को ही वोट दे रहे हैं क्योंकि उन्हें अ पीस ऑफ पेमेंट मिला था। लोग सिर्फ मोदी जी को ही वोट दे रहे थे क्योंकि उन्हें अ पीस ऑफ पेमेंट मिला था। जो मोदी, मोदी जी है उनकी पार्टी ने सभी लोगों को इलेक्शन के पहले अ पीस ऑफ पेमेंट मतलब पैसे दिए थे, तो लोग उन्हें ही वोटिंग दे रहे थे, मतलब वो the act of giving advantage of one party, मतलब एक ही पार्टी को एडवांटेज दे रहे थे। तो अपीसमेंट, अ पीस पेमेंट से मतलब money, piece of money, a piece में पेमेंट से हम याद रखेंगे अ पीस पेमेंट। और, अ, लोग एक ही पार्टी को वोट रहे, वोट दे रहे थे, उसको हम, उससे हम याद रखेंगे तुष्टिकरण या the act of giving advantage of one party. तो friends, this is our today's vocab video. तो फ्रेंड्स कल फिर मिलते हैं कुछ नए वर्ड्स के साथ, कुछ नई टेक्निक के साथ। तब तक take care of yourself and thank you.